तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रुद्र, आप देखा RP Information. दोस्तों आज इस वीडियो में हम करने वाले हैं PUBG MOBILE के दो मोस्ट पॉपुलर गन के बीच में कंपैरिजन। सबसे पहला है हमारा M416 जो सभी का फेवरेट गन है, एंड दूसरा है scar l. तो काफ़ी सारे मुझे कमेंट देखने को मिला कि भाई ये दोनों गन के बीच में कंपैरिजन वीडियो लाओ। तो फाइनली आज इस वीडियो में हम करने वाला है कंपैरिजन। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है। एंड वीडियो अगर अच्छा लगे वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, एंड हो सके तो वीडियो को अपने दोस्त लोगों के साथ शेयर कर देना। तो चलिए ज़्यादा न करके आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम कंपेयर करेंगे दोनों गन के बीच में कैपेसिटी एंड अटैचमेंट की। तो दोनों ही गन 5.56 के गन है एंड विदाउट मैग दोनों ही गन में रहता है 30 बुलेट्स। एंड अगर आप मैग का यूज़ करते हैं तो दोनों ही गन में रिलोड के बाद हो जाता है 40 बुलेट। तो कैपेसिटी के मामले में दोनों ही गन को मिलता है एक एक पॉइंट, क्योंकि दोनों ही इक्वल गन है। एंड उसके बाद जो नेक्स्ट आता है वो है अटैचमेंट की। तो अटैचमेंट की अगर बात करें तो M4 में टोटल 6 अटैचमेंट का यूज़ होता है एंड scar l में यहाँ पर 5 अटैचमेंट का यूज़ होता है। scar l में स्टॉक नहीं लगता है, बस M4 में स्टॉक का यूज़ होता है। एंड जो स्टॉक है ये काफ़ी हद तक हेल्प करता है गन का रिकॉल कंट्रोल करने में, गन को स्टेबल बनाने में। तो यहाँ पर ये एक फ़ायदेमंद चीज़ है। तो यहाँ पर हमें M4 को देना पड़ेगा एक पॉइंट एंड scar l इसके वजह से ही थोड़ा पीछे रह जाता है, तो scar l को यहाँ पर कोई भी पॉइंट नहीं मिलता है। तो ये जो दो कंपैरिजन मैंने किया अटैचमेंट एंड कैपेसिटी की, तो यहाँ पर scar l को मिला है एक पॉइंट एंड M4 को मिला है दो पॉइंट।
तो उसके बाद जो नेक्स्ट कंपैरिजन करेंगे वो है पावर की। तो दोनों ही गन का पावर देख पाएंगे इक्वल है 42 42। तो पावर के मामले में यहाँ पर दोनों ही गन को मिल जाता है एक एक पॉइंट। उसके बाद जो नेक्स्ट कंपैरिजन करेंगे वो है रेंज की। तो रेंज के मामले में यहाँ पर scar l जो है थोड़ा पीछे रह जाता है, क्योंकि scar l का जो रेंज है वो है 55 एंड M4 का रेंज है 57। तो यहाँ पर M4 को मिल जाता है एक पॉइंट। तो उसके बाद जो नेक्स्ट कंपैरिजन करेंगे वो है फायरिंग रेट की। तो फायरिंग रेट में भी यहाँ पर scar l पीछे रह जाता है M4 से, क्योंकि scar l का यहाँ पर फायरिंग रेट है 70 एंड M4 का यहाँ पर फायरिंग रेट है 80। तो यहाँ पर भी M416 को मिल जाता है एक पॉइंट। तो उसके बाद नेक्स्ट हम देखेंगे हिट डैमेज। तो हिट डैमेज भी देख पाएंगे दोनों ही गन का इक्वल है 41 41। तो दोनों ही गन को मिल जाता है यहाँ पर एक एक पॉइंट। उसके बाद नेक्स्ट कंपैरिजन करेंगे रिलोड टाइम, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ है जब आप क्लोज रेंज में फाइट ले रहे हैं। तो यहाँ पर जो scar l का रिलोडिंग टाइम है विदाउट मैग, मतलब without extended quick draw mag का यूज़ करते हुए, वो है 2.2 सेकेंड। एंड अगर आप एक्सटेंडेड क्विक ड्रॉ मैग का यूज़ करते हैं scar l के अंदर तो इसका हो जाता है 1.5 सेकेंड। एंड उसी तरह अगर आप M4 का देखें तो M4 का विदाउट मैग का यूज़ करते हुए लगता है 2.1 सेकेंड एंड अगर आप मैग का यूज़ करते हैं तो लगता है यहाँ पर 1.3 सेकेंड। तो थोड़ा फास्ट रिलोड होता है scar l से, इतना भी कुछ डिफरेंस नहीं है, पर थोड़ा फास्ट यहाँ पर रिलोड होता है M416 scar l से, जिसके कारण यहाँ पर M4 को मिल जाता है और एक पॉइंट।
तो इसके बाद जो हम नेक्स्ट कंपैरिजन करेंगे दोनों गन के बीच में वो है रिकॉइल का कंपैरिजन। तो इसके लिए मैं जो जायरोस्कोप था मेरा वो ऑफ कर दिया मैं, एंड कोई भी मैं ड्रैग नहीं किया स्क्रीन को ताकि रिकॉइल में कंट्रोल कर पाऊँ। तो नॉर्मली जैसे रिकॉइल टेस्ट किया जाता है उसी तरीके से मैंने किया है। तो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा विदाउट अटैचमेंट का, मतलब कोई भी अटैचमेंट का ना यूज़ करते हुए रिकॉइल, एंड उसके बाद आपको देखने को मिलेगा अटैचमेंट का यूज़ करते हुए रिकॉइल। तो एकदम आराम से क्लिप को देख लीजिए। दोस्तों जैसे कि आपने क्लिप देखा तो दोनों ही गन का रिकॉइल मुझे पर्सनली सिमिलर लगा। आपको क्या लगता है नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। एंड uh, उसी तरह अगर मैं बात करूँ स्टेबिलिटी की तो हम सभी को पता है एम फोर बहुत स्टेबल है, क्योंकि हम सभी एम फोर के अंदर सिक्स एक्स का यूज़ करके स्प्रे करते हैं। तो वो एक्चुअली सिक्स एक्स नहीं होता है, सभी थ्री एक्स करके स्प्रे करते हैं। तो आप कह सकते हैं M four three X spray. तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन के अंदर मैंने एक स्प्रे का भी टेस्ट किया है, तो बहुत ही स्टेबल रहता है एम फोर थ्री एक्स का स्प्रे। एंड उसी तरह अगर मैं scar-l की बात करूँ तो scar-l का स्प्रे इतना स्टेबल नहीं रहता है। तो अगर हम ओवरऑल देखें तो रिकॉइल जो हमने टेस्ट किया उसके अंदर मैं दोनों ही गन को दे देना चाहता हूँ एक एक पॉइंट। पर अगर मैं स्टेबिलिटी एंड स्प्रे की बात करें तो यहाँ पर क्लियर कट हमारा एम फोर विनर हो जाता है एंड इसके कारण यहाँ पर एम फोर को मिल जाता है और एक पॉइंट। दोस्तों हमने यहाँ पर कर लिया है दोनों गन के बीच में फुल कंपैरिजन। तो पूरा कंपैरिजन के अंदर scar-l को मिला है सिर्फ चार पॉइंट एंड हमारा जो फेवरेट गन है m416 उसको मिला है टोटल नाइन पॉइंट। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन गन विजेता है। तो आपको कैसा लगा ये कंपैरिजन वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। एंड आपको अगर किसी गन के बीच में कंपैरिजन देखना है तो इस वीडियो के कमेंट के अंदर ज़रूर बता देना। तो पर्सनली जो m416 गन है वो मुझे काफ़ी पसंद है, क्योंकि इसका जो स्प्रे मुझे काफ़ी सही लगता है एंड काफ़ी स्टेबल गन है। एंड आप इसको हर एक रेंज में यूज़ कर सकते हैं, चाहे वो लॉन्ग रेंज हो, मिड रेंज हो या क्लोज रेंज हो। तो ये मुझे सबसे सही लगता है। तो आपको कौन सा गन पसंद है नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। एंड वीडियो अगर अच्छा लगे लाइक ज़रूर कर देना एंड हो सके तो अपने दोस्त लोगों के साथ भी वीडियो को शेयर कर देना। एंड अगर आप पहली बार आए हैं हमारे इस चैनल के अंदर तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि हम ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव इसके ऊपर डेली वीडियोस अपलोड करते हैं। तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है उसको क्लिक करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लो, जो ऑल नोटिफिकेशन है उसको जरूर ऑन करना, ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ आपके सामने नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए फिर मैं आता हूँ एक नया वीडियो के साथ। तो चलते हैं, हैव अ नाइस डे।